Hey guys, welcome back to my channel Tikha Swad. आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी सी और डिफरेंट सी कढ़ी जो आपने शायद ही पहले खाई होगी, वो है gajra ki kadhi. ये गाजर के जो पत्ते होते हैं ना, उनसे बनाई जाती है। तो देखिए इनको किस तरीके से बनाना है वो मैं बताती हूँ। चलिए बनाते हैं। सबसे पहले ये इजीली मार्केट में मिल जाता है, इसे गजरा भी बोलते हैं और गा-, gajar ke patte भी कहते हैं। तो इस तरीके से आपको इनको ले लेना है और इनको बिल्कुल बारीक बारीक काटना है आपको, क्योंकि हम इनको बॉईल नहीं करने वाले हैं। तो आप जितना बारीक काटेंगे वो उतना सही रहेगा। तो इस तरीके से आपको बारीक बारीक इसको कट कर लेना है। देखिए इस सीज़न में हरी सब्जियां बहुत आती हैं और ये बहुत ही टेस्टी होती है और बहुत ही हेल्दी होती है। तो आपको बनाते रहना चाहिए और कढ़ी आप इसके साथ बनाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी लगेगी आपको और बहुत ही हेल्दी भी रहेगी। तो इस तरीके से आप एक बार कढ़ी को बनाएं और ज़रूर खाएं। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइएगा कि आपकी कढ़ी कैसी बनी। चलिए अब इसको बनाते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक कप जो है दही का लिया है। दही ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए, नॉर्मल दही होना चाहिए। अगर आप ज़्यादा खट्टा पसंद करते हैं तो ले सकते हैं। एक चम्मच मैं नमक ले रही हूँ। इसके साथ ही मैंने एक चम्मच रेड चिली पाउडर लिया है। आप जैसे मैं अभी एक चम्मच ले रही हूँ, थोड़ा बाद में भी यूज़ करूँगी। इसके साथ ही आधा चम्मच से कम मैंने हल्दी पाउडर लिया है। आधा चम्मच मैंने धनिया पाउडर लिया है। इसके साथ ही मैं ढाई चम्मच इसमें बेसन के यूज़ कर रही हूँ। तो अगर आप ज़्यादा गाढ़ी चाहते हैं तो आप थोड़ा बहुत ज़्यादा भी कर सकते हैं बेसन, लेकिन मैंने अभी ढाई चम्मच ही यूज़ किया है। तो जिस अकॉर्डिंग मैं क्वांटिटी बता रही हूँ, एक कप के अकॉर्डिंग बता रही हूँ, आपको भी उसके अकॉर्डिंग ही मेजरमेंट लेके चलना है। तो अब इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। क्या है, अगर आपने फेंट रखा है तो कोई इशू नहीं, लेकिन अगर फेंटा हुआ नहीं है आपका दही मेरे जैसा ही है तो एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर लें जिस तरीके से मैंने किया है। और उसके बाद देखिए ये मैं तीन कप पानी यूज़ करने वाली हूँ इसके अंदर। तो ये तीन कप पानी यूज़ करूँगी मैं इसके अंदर, दो कप और इसके साथ ही एक कप और यूज़ करूँगी। ये देखिए तीन कप, क्योंकि हमने दही लिया है। अगर छाछ लेते तो इतना इशू नहीं रहता है, उसमें आपको कम पानी डालना पड़ता है, लेकिन दही लिया है तो इसलिए हमने ज़्यादा पानी यूज़ किया है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इस तरीके से। अब देखिए इसके लिए छोकन तैयार करते हैं। मैंने एक कप और चम्मच के हिसाब से देखिए तो दो चम्मच मैंने ऑयल ले लिया है। आधा चम्मच मैंने राई ली है, आधा चम्मच ही मैंने जीरा लिया है, आधा चम्मच से कम मैंने हींग ली है, एक तेज पत्ता लिया है देखिए। और इसके साथ ही मैंने एक गरम मसाला लिया है कुटा हुआ, जिसमें काली मिर्च और लौंग है। और उसके साथ ही दो लाल मिर्च लिए, सूखी लाल मिर्च है, और कड़ी पत्ता लिया है आठ से दस। और देखिए मैंने लहसुन ली है, एक बंच लिया था, इसको इस तरीके से बारीक बारीक कट कर लिया है। तो आप चाहें तो कूट भी सकते हैं, लेकिन जैसे हम इसे बारीक कट करते हैं ना और स्टार्टिंग में छोकन में डालते हैं, बहुत ही अलग सा टेस्ट आता है और बहुत ही टेस्टी लगती है। तो जब ये इस तरीके से रेड हो जाए ना आपकी लहसुन, उस टाइम पे आपको हरी मिर्च डालनी है। तो मैंने दो हरी मिर्च ली है बारीक कटी हुई गोल, वो डाल दी है। अब इसको थोड़ा पकाएं। उसके बाद जो आपने पेस्ट तैयार किया था, यानी कि अपन ने जो घोल तैयार किया है कढ़ी के लिए, वो डाल देते हैं। तो इसमें ही हमारी हरी मिर्च अच्छे से पक जाएगी। तो इस टाइम पे ही आपको पूरा घोल इसके अंदर मिक्स करना है।
और इसको हल्का घुमाना है एक से दो बार। और इसी टाइम पे हम गजरा यूज़ करेंगे। जो gajar के पत्ते हैं वो भी हम स्टार्टिंग में ही डालेंगे, जिससे ये अच्छे से पक जाए, क्योंकि हम इनको बॉईल नहीं कर रहे हैं। और जितना हमने दही लिया था ना, उतना ही हमने इसके अंदर ये गजरा लिया, मतलब जो gajare के पत्ते हमने साफ़ किए हैं उतने ही हमने वो लिए हैं। तो अब इसको हम जब तक हिलाएंगे जब तक इसमें उफान ना आ जाए। देखिए इसमें उफान आ गया है, नहीं तो जब तक उफान आने तक इसलिए पकाते हैं, नहीं तो हमारी कढ़ी फट सकती है। तो देखिए अब इसमें उफान आ गया है, तो हम गैस कम कर देते हैं और इसको पकने देते हैं। तो देखिए कम से कम गैस पे और मीडियम गैस पे आपको इसको 20 से 25 मिनट तक पकाना है। जितना ज़्यादा इसको पकाएंगे उतनी ही टेस्टी बनती है हमारी कढ़ी। तो 20 से 25 मिनट तक हमको इसको कंटिन्यू पकाना है। देखिए पक चुकी है, इसमें जो हमने पत्ते डाले थे गजरा के वो भी पक चुके हैं। तो इस टाइम पे आपको गैस बंद कर देनी है और इसके लिए छोकन तैयार करना है। तो देखिए ये एक चम्मच हमने तेल लिया है, रिफाइंड ऑयल लिया है। इसके साथ ही मैंने आधा चम्मच इसमें राई ली है, इसकी जगह आप जीरा भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही एक छोटी प्याज ली है जिसे इस तरीके से लंबा लंबा कट कर लिया है। इस प्याज को हमें ब्राउन होने तक पकाना है, बिल्कुल ब्राउन कर देनी है आपको। देखिए इस तरीके से हो जानी चाहिए अच्छे से ब्राउन, उस टाइम तक आपको पकानी है। जब ये हो जाए उस टाइम पे आपको इसके अंदर आधा चम्मच रेड चिली पाउडर डालना है, इसलिए स्टार्टिंग में हमने रेड चिली पाउडर थोड़ा कम डाला था। तो देखिए इसमें क्या होता है, लास्ट में इसलिए डालते हैं थोड़ा कलर के लिए डाला जाता है। तो अभी हमारा छोकन तैयार है, तो अभी आप इस कढ़ी में मिक्स कर दें और ये देखिए हमारी बढ़िया सी कढ़ी तैयार है। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी है और बिल्कुल डिफरेंट टेस्ट के साथ रहेगी। आप इसको बनाइए घर पे और खाइए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपकी कढ़ी कैसी बनी।